हेलो हमारे यूट्यूब फ्रेंड, सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में। देखिए फ्रेंड, आज मैं आपको bread से ही कुछ जा रही हूँ बतलाने रेसिपी, स्वीट डिश। पूरा वीडियो वॉच कीजिए, समझ जाइएगा। ऐसे भी मौसम थोड़ा सा बरसात वाला है फ्रेंड, तो थोड़ा मीठा भी थोड़ा अच्छा ही लगता है, इसीलिए मैं थोड़ा सोची मीठा का ही आज आपको रेसिपी देती हूँ। ये देखिए, पाँच से छः bread ले लेना है फ्रेंड, और उसके बाद क्या करना है, इसका मैंने जितना साइड वाला है उसका कटिंग करके हटा देना है। और हटा के तब बीच से फिर मैं इसका कटिंग, इसको ए, एक bread को मैं चार कटिंग करूँगी, चार मतलब भाग में बांटना है। इसका जो साइड वाला है फ्रेंड उसे काट के हटा दे और इसे बिगना नहीं है। इसका आप क्या करें, इसका भी आप चूरन बना के आप डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आप ब्रेड रोल बनाएं चाहे कुछ भी, तो उसमें इसका आप एक लेयर दे सकते हैं। बहुत सुंदर भी लगता है देखने में और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। देखिए मैं bread का कटिंग कर ली हूँ साइड से। अब देखिए इसका बीच से किस तरीके से कटिंग करना है, इस तरीके से bread, bread को चार भाग में बांट लेना है कटिंग करके। और उसके बाद इसका इसी तरीके से मैं, आप चाहिए फ्रेंड तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा इसका और छोटा करूँगी तो देखने में बहुत खूबसूरत भी लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। हम लोग जैसे हैं, लोग बिहार के लोग हैं फ्रेंड, तो पहले जो कोई भी डिश पहले नज़र से देखते हैं, नज़र से ही खाते हैं, बाद में मुंह में खाते हैं, क्योंकि नज़र से अगर अच्छा लगता है तभी जाके मुंह में अच्छा लगता है। इसीलिए कोई भी डिश ऐसा होना चाहिए जो देखने में भी अच्छा लगे, उसके बाद ही खाने में अच्छा लगता है। इसीलिए अच्छे, अच्छा से अच्छा उसको पहले फिनिशिंग देना चाहिए, उसके बाद ही वो खाएंगे। तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, नहीं तो आप दो भाग में भी बना के बनाइएगा तो वो भी अच्छा लगेगा, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा आपका ये वाला लगेगा। आप देखिए सब्जी हम लोग अगर बनाते हैं फ्रेंड, तो सब्जी में जब तक सब्जी हमारा लाल नहीं दिखता है तो लगता है कि सब्जी अच्छा नहीं बना है। उसी तरीके से स्वीट डिश भी होता है, अगर देखने में अगर उसका अच्छा फिनिशिंग टच नहीं दिए हैं तो उस तरीके से लगता है कि वो अच्छा नहीं बना है। इसीलिए कोशिश यही करती हूँ कि अच्छा से अच्छा तरीका आप लोगों को बतलाऊँ बनाने का। अब देखिए मैं क्या करूँगी फ्रेंड, इसको मैं नाप ही के काटूंगी। इसको एक जब मैं काटी हूँ इसको ऊपर से रखते हुए इस तरीके से, ये क्या होगा कि आपका एक बराबर कटेगा, ना बड़ा ना छोटा, एक बराबर, तो देखने में भी सुंदर लगेगा, एक जैसा बनेगा भी और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगेगा। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, सपोर्ट कीजिए।
सारा ब्रेड को देखिए इसी तरीके से कटिंग कर लेना है। इसी तरीके से कटिंग कर लेना है फ्रेंड। और फिर मैं बीच से इसी तरीके से देखिए कटिंग करूँगी। और कटिंग करने के बाद एक बराबर से बनाना है। अब कल मैं, कल भी मैं शाम में आपको शाही टुकड़ा रेसिपी बतलाई थी फ्रेंड, वो भी आप देख सकते हैं, वो भी मीठा ही रेसिपी है, स्वीट ही बताई हूँ। अब देखिए क्या करना है फ्रेंड, ये तेल में कढ़ाई चढ़ा के इसको क्या करना है, तेल में डाली हूँ। ये मैं चेक कर रही हूँ फ्रेंड कि हमारा तेल गर्म हुआ है या नहीं। आ, इसे जब भी बनाए आप या रिफाइन में बना सकते हैं या फिर घी में बनाइएगा, सरसों तेल का यूज नहीं की करना है। अब देखिए क्या करना है, तेल हमारा बहुत अच्छा गर्म हो गया है। तेल आपका इसका पूरा हार्ड गर्म होना चाहिए फ्रेंड। जब तेल आपका बहुत ज़्यादा अच्छा से गर्म हो जाए तो आप इस ब्रेड, सारे ब्रेड को जो मैं कटिंग करके रखी हूँ वो सारे ब्रेड को इसमें डालते हुए इस तरीके से देखिए उलटते पलटते आपको इस तरीके से एकदम कड़क इसको छानना है, जैसे कि हम पूरी छानते हैं वगैरह वगैरह, वो सब इसी तरीके से सारे को हमको देखिए इसको पलटते हुए सारे को छान लेना है। देखिए ये देखने में लग रहा होगा फ्रेंड कि बहुत सिंपल है, सिंपल है भी। इस तरीके से देखिए फ्रेंड सारे को छान लेना है, जैसे कि रिफाइंड ऑयल में बना बना रही हूँ मैं, आप चाहे तो घी में बना सकते हैं। तो इस तरीके से लाल देखिए, लाल एकदम करके हमें इसे बनाना है, जो कि थोड़ा सा ये कड़क बनना चाहिए। तो कड़क बनेगा तो इससे क्या होगा कि जब मैं इसे चाशनी में डालूँगी तो ये हमारा सॉफ्ट, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होगा, ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगता है फ्रेंड, थोड़ा सा टेस्ट अच्छा नहीं आता। थोड़ा सा जितना ही कड़क बनता है उतना ही अच्छा इसका टेस्ट रहता है। तो इस बात का ज़रूर आप ध्यान दीजिएगा। ये देखिए मैं तेल में इसे इस तरीके से छानना है। देखिए फ्रेंड मैं ये सारा बना चुकी हूँ, मैं सारा को छान चुकी हूँ। अब मैं इसमें आपको चाशनी बनाऊँगी, बताऊँगी सॉरी। जब देखिए जब मैं चाशनी जो बना रही हूँ फ्रेंड, पहले मैं चीनी डाली हूँ। चीनी डाल के पहले इसे थोड़ा सा मैं चलाऊँगी, थोड़ा सा ये जब मेल्ट होगा तब मैं इसमें पानी डालूँगी। आप पहले पानी डाल के चीनी ना डालें, उससे क्या आप थोड़ा तरीका चेंज करके देखिएगा, टेस्ट में कितना फ़र्क आ जाएगा आपका। थोड़ा सा जब चीनी आपका मेल्ट होने लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी लेना है, एकदम थोड़ा सा पानी, ज़्यादा पानी का एकदम यूज नहीं कीजिएगा, क्योंकि जो चीनी अगर पिघलेगा तो वो भी आपको बहुत अच्छा चाशनी, मैं चाहती तो अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट चीनी का भी चाशनी बना सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। तो इसी कारण पहले चीनी को इस तरीके से देखिए, पहले चला लें, जब ये मेल्ट होने लगे तब इसमें आप थोड़ा सा पानी देके इसको चाशनी आप बनाए। इसको क्या करें फ्रेंड, जब चाशनी बनाए तो उसमें थोड़ा सा आप घी अगर हो तो घी डाल दीजिए, और नहीं तो जिस कढ़ाई में आप ब्रेड को छाने हैं, तले हैं, उसी कढ़ाई में आप इसे बनाइए कि थोड़ा सा जो तेल का है मॉइस्चराइज़र वो आपका चीनी का चाशनी में आ जाएगा, तो जिसके कारण इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब बहुत अच्छा बनेगा। ये ऐसे भी बहुत देखने में बहुत सिंपल है फ्रेंड, बहुत ही सिंपल तरीके से बतलाई भी हूँ मैं आपको, और बहुत टेस्टी भी लगता है बनने के बाद खाने में। आप बना के चाहें तो आराम से फ्रिज में रखिए, और जब वो ठंडा हो जाए तो आप जब चाहे निकाल के खा सकते हैं, खिला सकते हैं फ्रेंड, किसी को सर्व भी कर सकते हैं, किसी गेस्ट को भी खिला सकते हैं, बच्चे को लंच। अब देखिए फ्रेंड, मैं इसमें क्या डाली हूँ, मैं इसमें फूड कलर डाली हूँ। अगर आपके पास केसर हो तो केसर डालिए, नहीं तो कोई भी फूड कलर हो तो आप डाल सकते हैं, मतलब कोई भी नहीं डाल सकते हैं, लाल ही कलर का डालिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। फूड कलर तो बहुत सारे कलर का होता है, लेकिन सारे नहीं डालना है, जो लाल थोड़ा सुंदर लगता है तो वो कलर का यूज कीजिएगा। अब ये देखिए मैं फूड फूड कलर इसमें डाल चुकी हूँ। अब इसका चाशनी हम तब तक इसे बनाना है जब तक ये चाशनी का हमारा अच्छा जैसा एक लेयर जो होता है एक तार, वो ऐसा चाशनी हमारा होना चाहिए गाढ़ा एकदम, तब जाके आपका चाशनी बनेगा। आप चाशनी आप कैसे पता करेंगे कि कैसे हमारा चाशनी तैयार हुआ है, तो आप क्या कीजिए, हाथ में अंगूठा में लीजिए और दोनों उंगली से ऐसे ऐसे चिपका के देखिए, अगर अच्छा से बन रहा है तार जैसा तो आप समझिए कि आपका चाशनी बहुत अच्छा से ये तैयार है। देखिए चट चट होने लगा फ्रेंड, तो ये चाशनी आपका तैयार है। आ, ऐसे भी इसका हमको बहुत मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए और ना बहुत ज़्यादा पतला चाशनी चाहिए, तो ऐसा बनाना है जो कि अभी मैं सारे ब्रेड जो वो तल के रखी हूँ फ्रेंड, उसको इसी में हम डिप करेंगे, डिप करेंगे और डिप करने के बाद दो दो मिनट छो उसमें मैं दे के छोड़ूंगी और उसके बाद मैं फिर सारे ब्रेड का निकाल के टुकड़े को, बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड। अब मीठा भी है, थोड़ा स्वीट डिश हो भी गया तो बहुत अच्छा भी है। खाना खाने के बाद लगता है कि कुछ मीठा होना चाहिए, तो आप इस तरीके से बना के रख सकते हैं। और जब मन करे तो आप एक निकाल के उसको खा भी सकते हैं। ये मतलब कुछ भी नहीं होगा, ख़राब तो खैर होगा ही नहीं, और वो सॉफ्ट भी नहीं होगा, होता है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया वो, वो भी नहीं होगा। इसका जो कड़कपन है, खास्तापन, वो आपका पूरा उसी तरीके से बरकरार रहेगा आपका खास्तापन। इसी तरीके से देखिए इसको उलट पुलट के आप सारा चाशनी में इसे डिप कर लेना है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता हो फ्रेंड तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा वीडियो को, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। जो लोग भी वीडियो देखे प्लीज़ सब बिना चैनल को सब्सक्राइब किए हुए नहीं जाइएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए मैं सारे चाशनी में इसी तरीके से ब्रेड को रख दी हूँ और रखने के बाद मैं दो दो मिनट बाद, मैं इसको ज़्यादा देर नहीं रखना है फ्रेंड, बस दो मिनट कि आपका जो चाशनी को वो अपने अंदर सोख ले। उसके बाद इसे क्या करना है, देखिए दो दो ये हम मैं डाल के थोड़ा देर छोड़ी, उसके बाद अब सारे को इसी तरीके से आप पलट दीजिएगा।
ज़्यादा चाशनी बहुत ज़्यादा नहीं बनाना है फ्रेंड कि मैं उसमें एकदम डुबा के छोड़ देना, वैसा कुछ नहीं करना है, बस हल्का सा चाशनी बनाइए और इसमें इस तरीके से देखिए ऊपर नीचे करके इसे आप डिप कर दीजिए और उसके बाद किसी बर्तन में, आप सूखे बर्तन में इसे निकाल के प्लेट में आप आराम से रख सकते हैं। इसका जो क्रिस्पीपन है फ्रेंड एकदम ख़राब नहीं होता है अब बहुत अच्छा कर कुरकुरा जैसा लगता भी है खाने में और खास्ता भी रहता है ये। ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ, देखिए कितना ये खास्ता है, बहुत ज़्यादा आपका सॉफ्ट नहीं है ये, मतलब जितना देर रखिएगा फ्रेंड इसी तरीके से रहेगा, ये सॉफ्ट बहुत ज़्यादा नहीं होगा। अब बहुत अच्छा और टेस्टी भी लगेगा आपका। देखिए बन के हमारा ये ब्रेड का स्वीट डिश तैयार है। आप लोग भी ज़रूर बना के देखिए। ऐसे भी कुछ नया ट्राई करते रहना चाहिए फ्रेंड, इसीलिए एक बार तो ज़रूर बना के देखिए। ऐसे भी बहुत लोग बनाए भी होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.